ही sih और आगे बढे नेक्स्टृपर्ट्टि और गें इसको बोलते डिमॉर। लॉग bes assignments भी इसके गीलिस विन व्हें अब यह दिमॉर्गंज क्या है अगर आपके पास ऐए अ stuk प्लीमेंट कॉम्पॉसेआ होमने पढ़ाथ यूनियन बी का कॉंप्लिमेंट कॉंप्लिमेंट मतलब डैश तो यह हमेशा क्या होता है यह देखो एक का कॉंप्लिमेंट लगा दो बी के माथे पर डैश लगा दो और यह जो साइन होता है उसको उल्टा कर दो यही प्रॉपर्ट्टी लो लहेचेस और अरेचेस विल अलवेश भी इक्वल आप यह निकालो यह निकालो यह निकालो सेम ही आएगा हमेशा कोई भी एक्जामपल आप छोटा सा लेके वेरिफाई भी कर सकते हो जैसे आप A को लेलो 1,2 बी को ले लो 1,2,3 फिर यह निकालो यह निकालो यह न दोनों बराबर ही आएगा ठेक है तो यह है डी मॉर्गन लोग डी मॉर्गन लोग अच्छा डी मॉर्गन लो यह भी सिंपल ही है मतलब बीसिकली आपको क्या करना है उल्टा करता है दोनों के उपर डैस डैस लगा दो और उल्टा कर दो दोनों के उपर डैस डैस लगा के यह जो सिंबल है उसको उल्टा कर देंगे यहाँ पर अगर इंटरसेक्शन है तो यहाँ पर bracket खुल गया तो दोनों के ऊपर डैस डैस आ जाएगा सिंपल यह भी है ना डैस मतलब compliment compliment कैसे निकालते है compliment मतलब universal set में से minus कर देना है आपको a compliment तो a के अंदर जो भी elements है है ना मतलब a compliment मतलब जो elements a के अंदर नहीं है अरे यार ऐसे होता है ना let's say for example a a आपका है 123 और let's say universal set है 12345 ठीक है यह universal set है तो a compliment क्या आएगा यह compliment मतलब जो भी elements a में नहीं है तो a में कौन कौन नहीं है 4 नहीं है और 5 नहीं है तो बस यह a compliment है समझे compliment मतलब those elements which are not present in a a compliment understood चीक है और आगे बढ़ते है अब compliment की properties compliment की properties में यह तीन है अगर आप compliment का compliment करोगे a dash का dash तो वापस a आएगा फेली property तो यह है ठीक है dash का dash तो वापस क्या आजाएगा वापस यहीं से देख लो न आप यह a dash है अब a dash का dash है ना कौन से elements है जो इसमें नहीं present है a dash में a dash का dash तो कौन कौन से elements है जो इसमें present नहीं है वापस आगया ना यही तो आगया वापस एक बार आप dash करोगे तो 45 आजाएगा फिर वापस आपने dash कर दिया अब कौन से elements है जो a dash में present नहीं है तो a वाले 1,2 और 3 समझे यह dash का dash वापस आजाएगा a अचा a और a dash का जो intersection होगा वो कुछ नहीं आएगा अब्वेसी बात है आप देखो ना इधर 1,2,3 है और इधर 4,5 है तो दोनों का intersection कभी आएगा यह नहीं उसका तो definition ही यही है ना कि जो भी elements a में नहीं present है वही आप a dash में डालोगे ठीक है तो intersection कुछ नहीं आएगा लेकिन union अगर इन दोनों का union कर दिया जाए a और a dash का तो universal set आजाएगा ठीक है again मतलब अब्वेसी बात है क्योंकि जो a में है वो a dash में नहीं है और जो a dash में है वो a में नहीं है तो सब मिला के क्या बनेगा दोनों को अगर मिला दिया जाए तो universal set बन जाएगा चीक है येस इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बोलो चीक है इसमें किसी को कोई दिक्कत येस शेर दर चैप्टर सेड्यूल हाँ वो मिल जाएगा मिल जाएगा रहे तुम इतना क्यों स्पैम कर दो ठीक है येस अभी क्या वो पावर कट हो गया था न तो मेरे लैपटॉप भी बंद हो गया है तो फोन में देखना पड़ रहा है चैट तो जो भी चैट्स है थोड़ा कंट्रोल आगे बढ़ते है ठीक है चलो एक क्वेस्चन करते है ये क्वेस्चन का आंसर बताओ ये सब लोग ए एकदम फास्ट अब बताओ कैसे करेंगे ये वाला सवाल ठीक है इसमें देखो क्या बोला है यूनिवर्सल सेट क्या है पहले तो इसको रोस्टर फॉर्म में लिख लाग था ठीक है रोस्टर फॉर्म इस निख लो इसमें है नैचरल नंबर्स टू ट्वैल है ना तो टू स 6 इस तरह से डॉट, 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 तिल 12, ठीक है तो सारे के सारे Natural Numbers आपको लिखने है, 2 से लेके 12 से, वो यूनिवर्सल सेट बन गया, उसके बाद A, तो A में क्या है, एज़ इवन प्राइम, अच्छा, even prime तो एक ही होता है 2 2 is the only even prime even prime number कौन सा होता है एक ही तो होता है 2 चीक है उसके बाद B क्या है तो B में अगर आप देखोगे तो X is the factor of 12 तो 12 के factors कौन कौन से है 12 के factor 12 का factor वैसे 1 भी होता है लेकिन 1 तो देखो universal set में नहीं है 1 universal set में है क्या 1 universal set में नहीं है तो क्या हम इसमें 1 डालेंगे जो universal में ही नहीं है वो हम इसमें कैसे डाल सकते है ठीक है तो 1 से नहीं हम 2 से start करेंगे 2, 3, 4, 6 और 12 ये सारे numbers आएंगे आपको बोला है factors of 12 तो 12 के कौन कौन से factors होता है ये ही होता है 2, 3, 4, 6 और 12 तो ये A आ गया B आ गया, universal भी आ गया आप एक एक करके सारे options चेक करो है ना सबसे पहला जो option है option A option A में आपको निकालना है A-B A-B निकालो एक बार A-B मरलब जो पहला वाला set है उसमें से आपको common elements delete करने पड़ेंगे तो पहला वाला set कौन सा है जो पहला वाला set है वो A है तो A मेंसे आप इन दोनों के common elements दिलिट कर दो है ना तो सबसे बेंबब दो बता ओ करहउ दोनों के common elements कौन सा है common element एक ही है 2 ठीक है अगर आप इन दोनों का intersection देखो गए तो intersection क्या है इसमें भी 2 है, इसमें भी 2 है, तो common element एक ही है, तो common element को पहले वाले set में से delete करना बढ़ेगा, पहला वाला set यह है, उसमें से common element को delete कर दो, इसको delete कर देंगे तो क्या बचेगा, एक ही तो common element है, और वो भी delete हो गया, तो बचेगा क्या, 5 बचेगा, empty set आएगा, तो पहला वाल यह answer नहीं है यह तो true है यह answer नहीं है because this is true अपने को false वाला चाहिए which of the following is not true अच्छा second option check करो पहला वाला तो true है दूसरा क्या है a minus b a minus b तो अभी अभी अमने निकाला वह empty set है इसको भी निकालो आप निकालो b intersection a complement यह निकालना ज़रा a complement कितना होगा यहां पर लिख देते है a complement जो भी elements a में नहीं है तो a complement आएगा three four five six seven eight ऐसे करते करते 12 तक आएगा ठीक है तो यह सारे आएंगे ठीक है a complement in fact पूरा ही लिख देते है ताकि अपने को पता चल जाएगी कौन-कौन से common elements है ठीक है तो basically three four five six seven eight eight nine ten eleven और twelve यह a का complement है अब आपको यह निकालना है बी intersection a complement तो बी और a complement का intersection क्या क्या है देखो एक तो three common दिख रहा है एक four common दिख रहा है अपने को एक six भी common दिख रहा है और एक twelve भी common दिख रहा है ठीक है तो basically इसका answer आएगा three four six और twelve अब देखो LHS और RHS equal है क्या जो left hand side है यह तो empty set है और इसमें चार्चार element है यह वाला जो statement है यह false है यह अपना answer है और क्या option बी इसका correct answer आ गया option बड़ फिर भी एक बार C और D को check कर लेते हैं देखो जो डी वाला option है ना वो तो 100% true है क्यों option D वाला option 100% true क्यों है यह बताओ option D अगर D for Delhi D for Delhi की बात करें तो यह तो property है this is nothing but this is D Morgan's law लिखा हुआ है और law कभी गलत होता है क्या लॉग कभी गलत होता ही नहीं है तो इसको check करने की ज़रूद नहीं है कि भाई LHS निकालो RHS निकालो यह सब एक्जाम में check करने बैठो इतना time नहीं है यह तो D Morgan's है तो it has to be true ठीक है और यह वाला आपको check करना पड़ेगा तो यह आपको निकालना पड़ेगा ठीक है तो C option को अगर check करना तो एक आपको निकालना पड़ेगा A dash minus B dash अच्छा तो B का dash कितना होगा यहां पर लिख लेता है side में है ना what is B dash B का compliment तो देखो इसमें 2 है 3 है 4 है 5 नहीं है है ना फिर 6 है 7 8 9 10 और 11 यह सारे elements आएंगे B dash में अब A dash minus B dash तो common elements को minus कर तो first set में से तो पहला set है A dash A dash में से देखो common क्या-क्या है एक यह 5 common है तो 5 को हटा देंगे हम 7 7 7 common है 8 8 8 common है 9 common है 10 common है और 11 भी common है तो क्या-क्या बचेगा तो बचेगा 3 4 6 और 12 ठीक है 3 4 6 और 12 तो यह आएगा ठीक है A dash minus B dash हमने निकाल दिया और अब निकालो B minus A ठीक है तो B minus A का value कितना आएगा B मैंसे इसको हटा दो ठीक है B minus तो जो पहला set होता है न उसमें से इन दोनों के common elements को हटाना होता है तो बिसिकली 2 को हटा दो common element 2 ही है तो 3 4 6 और 12 सेम ही तो आ रहा है Yes or no 3 4 6 और 12 यह दोनों equal आ रहा है और अगर दोनों equal आ रहा है तो यह वाला जो statement है यह भी true है ठीक है तो यह भी answer नहीं होगा यह भी answer नहीं होगा इसका जो correct answer है that is option B तो सारे के सारे options आपको समझ में आगे क्या Yes सारे के सारे options एकदम clear है एक एक करके हमने सारे के सारे options calculate करे ठीक है और फिर finally option B जो है वो उसमें LHS is not equal to RHS वो गलत है basically on Academy let's track it